विद्यार्थियों का utkarsh क्लासेज के इस आपके अपने utkarsh agriculture classes के इस यूट्यूब चैनल पर जुड़े हुए सभी प्यारे विद्यार्थियों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। नरेश जी, ममता, शंकर, राजमेवाल, लवली, विष्णु, जयवीर, बिट्टू जी, पवन जी, जीडी शोगान, विष्णु, डबल टारगेट, सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज के हमारे इस विशेष सेशन में हम चर्चा करेंगे हमारे साप्ताहिक करंट agriculture के कुछ विशेष क्वेश्चंस, कुछ स्टेटिक्स agriculture और कुछ विशेष टर्मिनोलॉजी जो agriculture से रिलेटेड है उनको लेकर के चर्चा करेंगे। नमस्ते पवन जी। तो शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। जल्दी से एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा जुड़े विद्यार्थियों में। गुड मॉर्निंग जी, लवली जी, गुड मॉर्निंग। शुरू करते हैं आज के हमारे करंट agriculture के कुछ क्वेश्चंस हैं उनको लेकर के। नमस्ते मोनू जी। क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर ये रहा। नमस्ते बसंत जी। क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, हाल ही में झारखंड के किस जिले में बहुउद्देशीय वृहद किसान मेले का शुभारंभ कृषि मंत्री श्री नरेंद्र सिंह जी तोमर द्वारा किया गया? Recently in which district of Jharkhand the multipurpose large Kisan Mela was inaugurated by agriculture minister Narendra Singh ji Tomar? Gumla, Garhwa, Chatra और दुमका, ये बताना है। तो देखिएगा वर्ष 2023 में देखा जाए तो लगभग लगभग प्रत्येक महीने में कहीं ना कहीं आपके ये किसान मेले आयोजित होंगे जिनके बारे में आपको जानकारियाँ रखनी है। अभी राजस्थान में भी 13 और 14 मार्च को मिलेट्स को लेकर के मिलेट्स कॉन्क्लेव सम्मेलन का आयोजित किया गया था, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ अगर देखेंगे तो ऐसा ही एक सम्मेलन आपके झारखंड के गुमला में किया गया, ये ध्यान रखना। कब किया गया तो ये आपके ध्यान रखना, अभी हाल ही में इसका संपन्न जो है आपके इसी मार्च महीने में आपके क्या है ये किया गया है, तो ये ध्यान रखना है आपके कहाँ, गुमला झारखंड, ये इसका राइट आंसर है। अभी राजस्थान में ध्यान रखना, राजस्थान में 13 और 14 मार्च को, राजस्थान में 13 और 14 मार्च को आपके क्या गया मिलेट्स कॉन्क्लेव, राजस्थान में मिलेट्स कॉन्क्लेव सम्मेलन, और ये कहाँ किया गया था? ये राजस्थान में दुर्गापुरा में, जयपुर में। किसने किया था इसका उद्घाटन? तो हमारे रेस्पेक्टफुली सीएम साहब ने किया था, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। अशोक गहलोत साहब ने इसका क्या किया था, इनॉग्रेशन किया था। दो दिवसीय मेला था, ये ध्यान रखना आपको, 13 और 14 मार्च को दुर्गापुरा में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है इसका राइट आंसर आपका ए सही है, गुमला, ये ध्यान रखना आपको। तो मोटे अनाजों पर इस पर क्या है चर्चा की गई थी, ये ध्यान रखना आपको।
नमस्ते श्री ओम जी, नमस्ते। ए बिल्कुल सही है पंडित विष्णु जी, आपका सही है दुर्गापुरा। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी द्वारा आलू की कौन सी नई किस्म का विकास किया गया? न्यू वैरायटी ऑफ पोटैटो, बताइएगा यहाँ पर। Which new variety of potato was developed by PAU Punjab agriculture university recently? Punjab आलू 101, पंजाब आलू 102 या ए और बी दोनों। देखिएगा, अगर आप देखेंगे तो आपके भारत के टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटीज में शामिल है पीएयू पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। इस यूनिवर्सिटी की खास बात यह है कि इसका टाई अप आपके विदेशी जो आपके क्या है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज है उनके साथ रहता है। इसका ज़्यादातर इसका टाई अप आपके विदेशी जो एग्रीकल्चर कॉलेज होती है, विदेशी एग्रीकल्चर जो यूनिवर्सिटी होती है यूनिवर्सिटी, उनके साथ इसका टाई अप रहता है। तो ये भी ध्यान रखना आपको। पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से जो वैरायटीज डेवलपमेंट होगी उसमें पी लिखा हुआ होगा, जैसे पीबीडब्ल्यू, तो पीबीडब्ल्यू वाली वैरायटीज कहाँ से विकसित होती है? आपके पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से विकसित है। इसी प्रकार से जैसे कई वैरायटी है पीआर पंजाब राइस, तो पंजाब राइस भी कहाँ से है? पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से आपके विकसित होती है, ध्यान रखना। और यहाँ इस यूनिवर्सिटी ने भी हाल ही में आलू की दो वैरायटियों को निकाला है, जिनमें से एक का नाम है पंजाब आलू एक और एक का नाम है पंजाब आलू 102, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये दोनों को दोनों इसके राइट आंसर हो जाएंगे, ये ध्यान रखना आपको। <clears throat> तो पीबीडब्ल्यू वाली गेहूं की वैरायटी, पीआर वाली धान की वैरायटी, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना इस चीज़ का, राइट है। पीबीडब्ल्यू बिल्कुल सही है आपका राइट आंसर, वो आपकी वीट की वैरायटी है, ध्यान बिल्कुल बिट्टू जी। पंजाब छुआरा, बिल्कुल पंजाब छुआरा यहीं से निकली हुई है, पंजाब छुआरा जो है यहीं से निकली हुई है, आपके टमाटर की वैरायटी है, ठीक है, यहीं से निकले चाहिए लिखा हुआ पंजाब छुआरा, ये रहा टमाटर, ये टमाटर की वैरायटी है, यहीं से निकली है, निर्यात में अच्छी वैरायटी है, ध्यान रखना आपको, क्या है निर्यात में, ठीक है, निर्यात के लिए एक अच्छी किस्म है। तो राइट आंसर यहाँ पर सी है इसका। और अगला क्वेश्चन देखो आपके स्क्रीन पर, राज्य सरकार ने अपने बजट घोषणा वर्ष 2023-24 में पिछले वर्ष के 11 कृषि मिशनों को निरंतर जारी रखने का फैसला किया एवं एक नया 12वां मिशन जोड़ा गया। In its budget announcement 2023-24, the government has decided to continue the 11 agriculture missions of the previous year and a new 12th mission has been added. राज्य सरकार यानी कि राजस्थान, राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई mission, Rajasthan micro irrigation mission, Rajasthan जैविक खेती mission, Rajasthan organic farming mission, Rajasthan खाद्य प्रसंस्करण mission, Rajasthan food processing mission और राजस्थान युवा कृषक कौशल एवं क्षमता संवर्धन मिशन। तो राजस्थान में टोटल 12 मिशन है, ये ध्यान रखना आपको। क्या है? राजस्थान में टोटल 12 मिशन है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये 12 मिशन कौन कौन से हैं हम ये देख लेते हैं, 12 मिशन कौन कौन से हैं, ठीक है। तो देखिएगा 12 मिशनों में अगर आप देखोगे तो राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन, ठीक है, तो आपको देखने को मिलेगा राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन। ये राजस्थान के विद्यार्थियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अब देखिएगा राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई मिशन के तहत माइक्रो इरिगेशन जैसे आपके स्प्रिंकलर है, ड्रिप है, इन सब पर सब्सिडी इसी के माध्यम से दी जाती है, सिंचाई से संबंधित, ये ध्यान रखना आपको। राजस्थान जैविक खेती मिशन, दूसरा अगर देखोगे तो आपके क्या है, राजस्थान जैविक खेती मिशन। तो जो जैविक खेती में पाँच पाँच हजार रुपये मिलेंगे इस बार, वो पाँच हजार रुपये इसी मिशन से मिलेंगे, ये ध्यान रखना, जैविक खेती मिशन से मिलेंगे। राजस्थान बीज उत्पादन और वितरण मिशन, राजस्थान राजस्थान बीज वितरण, राजस्थान बीज उत्पादन, राजस्थान बीज उत्पादन एवं वितरण मिशन। देखिएगा अगर आप देखेंगे तो अगर आपने नाम सुना हो मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना, तो मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना इसी से संदर्भ है। मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना ये इसी से है, ठीक है। आपके अगर देखें तो राजस्थान मिलेट्स प्रोत्साहन मिशन, राजस्थान मिलेट्स, राजस्थान मिलेट्स प्रोत्साहन मिशन, प्रोत्साहन मिशन, इसमें अगर आप देखोगे तो आपके जो मोटे अनाज, बाजरा वगैरह जो है, इसके सीड डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह की जानकारी यहाँ से मिलती है। राजस्थान संरक्षित खेती मिशन, राजस्थान संरक्षित खेती mission, Rajasthan protected cultivation mission. Number पांच, राजस्थान संरक्षित खेती मिशन। अगर आपको पता हो तो राजस्थान में राजस्थान सरकार द्वारा आपके तारबंदी योजना, तारबंदी योजना जैसे बायर, आपके बायर वायर्ड फेंसिंग कहते हैं, बार्ड वायर फेंसिंग कहते हैं, ये आपके इसी के माध्यम से होती है। कौन सा मिशन? राजस्थान संरक्षित खेती मिशन, जिसको आवारा पशुओं से बचाया जाता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। राजस्थानी उद्यानिकी विकास मिशन, अगर देखें तो राजस्थान उद्यानिकी विकास मिशन, तो इसमें अगर देखेंगे तो आपके जो हॉर्टिकल्चर के जैसे सैड नेट वगैरह जो आते हैं, ग्रीन हाउस वगैरह, ये सारे के सारे इसी के अंतर्गत आते हैं, हॉर्टिकल्चर का आपके सारा मामला, ठीक है।
ये प्रोटेक्टेड है भाई, ये थोड़ा सा इसको थोड़ा सा सुधारना, इसमें भूमि सुधार आता है इसमें, ठीक है, इसमें भूमि सुधार वाला मामला आता है, ठीक है, भूमि सुधार वाला, ठीक है, इसको थोड़ा सा चेंज करना, भूमि सुधार वगैरह से संबंधित मामले होते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। उद्यानिकी मिशन हो गया। अब आता है आपके अगर देखें तो राजस्थान फसल सुरक्षा मिशन, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। अगला है राजस्थान फसल सुरक्षा मिशन, फसल सुरक्षा मिशन ये इसी में आता है। और ये जो मैं बता रहा था अभी बाड़बंदी वायर फेंसिंग ये आती है, जिसमें चालीस हजार प्लस आठ हजार रुपये का टॉप अप मिलता है, ये ध्यान रखना। एस सी एस टी और लघु सीमांत को ये ध्यान रखना। तो आपके प्रोटेक्टेड वाला जो है इसी में आता है, ये ध्यान रखना आपको, प्रोटेक्टेड वाला राजस्थान फसल सुरक्षा मिशन, वायर आपके बाड़बंदी वायर फेंसिंग, इसमें किसान को चालीस हजार रुपए की सब्सिडी मिलती है, चार सौ मीटर तक की आपकी क्या है अनुदान। व्यक्तिगत आवेदन किसान इसमें कर सकता है। एस सी एस टी और लघु सीमांत के किसानों को अड़तालीस हजार रुपए की ये ध्यान। राजस्थान भूमि उर्वरकता मिशन क्या है? राजस्थान भूमि उर्वरकता मिशन, ये आपके सोइल की फर्टिलिटी से रिलेटेड है। राजस्थान कृषि संबल, तो यहां पर क्या है नंबर नौ, राजस्थान कृषि संबल, ये कृषि संबल मिशन है, ये ध्यान रखना है आपको। नौ तो ये हो गए। अब देखो दसवां मिशन यहां लिख देता हूं, टोटल ग्यारह तो ऑलरेडी पहले से चल ही रहे थे, ध्यान। राजस्थान कृषि संबल हो गया, राजस्थान कृषि तकनीक, राजस्थान राजस्थान कृषि तकनीक, राजस्थान कृषि तकनीक मिशन agriculture में न्यू इनोवेशन के लिए। और अंतिम देखें अगर ग्यारहवा, तो जो पिछले साल चल रहा था Rajasthan food processing mission, Rajasthan खाद्य प्रसंस्करण मिशन, प्रसंस्करण मिशन। अब देखिएगा बारहवां मिशन जो है, इस बार बारहवां मिशन चलाया गया जो कि आपके किसको समर्पित था, आपके भारत राजस्थान के जो कृषि से संबंधित जो युवा है उनको संबंधित था, ये ध्यान रखना आपको। ग्यारह तो मैंने लिखा दिया, बारहवां देख लो यहां पर, ये रहा राजस्थान युवा कृषक कौशल क्षमता संवर्धन मिशन, ये आपके इसी बार शुरू किया गया दो हज़ार तेईस और चौबीस में, बाकी पीछे वाले बाईस तेईस में थे। अगर आप देखोगे राजस्थान युवा कृषक संबल में क्या है, तो देखिएगा पहले क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ की छात्राओं को पांच हजार रुपये का क्या मिलता था छात्रवृत्ति, जिसे बढ़ा करके कर दिया गया पंद्रह हजार।
बीएससी और आपके यूजी और पीजी लिख देता हूं डायरेक्ट, यूजी और पीजी की छात्राओं को पहले क्या मिलते थे, बारह हजार रुपए का आपके दिया जाता था, क्या सब आपके जिसको कह सकते हैं स्कॉलरशिप, इसे बढ़ा करके कर दिया पच्चीस हजार। अब देखिएगा पहले अगर देखेंगे तो पीएचडी की जो आपके छात्रा जो होती थी उसे दिए जाते थे आपके पंद्रह हजार रुपये, इसे बढ़ा करके कर दिया चालीस हजार रुपये, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। आपके क्या है, इसे बढ़ा करके कितना कर दिया चालीस हजार रुपये, ये ध्यान रखना। ये तो हो गए छात्रवृत्ति से बात। अब देखिएगा इस वर्ष आपके अगर देखेंगे तो इस मिशन में कृषि स्नातक विद्यार्थी, जो कृषि स्नातक विद्यार्थी होंगे वो एक हजार विद्यार्थियों को क्या बना लगाया जाएगा, संविदा के ऊपर कृषक मित्र लगाया जाएगा, कृषक मित्र लगाए जाएंगे एक हजार कृषक मित्र, जिनकी मिनिमम योग्यता क्या होगी, कृषि स्नातक होगी, ये ध्यान रखना है आपको। क्या है, कृषि स्नातक होगी, इन्हें लगाया जाएगा कृषक मित्र, और इनको क्या दिया जाएगा, मोबाइल एग्री क्लिनिक्स को आपकी स्थापना, मोबाइल एग्री क्लिनिक्स। तो क्या लगाए जाएंगे, मोबाइल एग्री क्लिनिक्स, ठीक है। ये किसानों को क्या देंगे, आपके जानकारी देंगे, ये ध्यान रखना आपको। किसानों को क्या देंगे, जानकारी देने का कार्य करेंगे। इसके अलावा अगर देखें तो इस मिशन में सौ आपके युवा प्रगतिशील किसानों को, सौ युवा किसानों को कहां जाने का मौका मिलेगा, इजराइल, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो हो सकता है आप में से भी कोई एक हो, ये ध्यान रखना है आपको। इस बार मिल जाएंगे आपके बेटा इंदू जी, इस बार बारह की जगह आपके जैसे क्या है, इस बार पच्चीस हजार रुपये मिलेंगे। तो ये आपका क्या है, बारह नंबर का आपके मिशन है, राजस्थान युवा कृषक कौशल और क्षमता संवर्धन मिशन। तो अगर आप में से अगर कोई इजराइल जाने का सपना देखता हो तो अपने घर पर कुछ नई तकनीक वाली कृषि करें और संबंधित आपके जो आपके नज़दीकी जो एग्रीकल्चर ऑफिसर उससे संपर्क करें, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये आपका सही है। चलें आगे, कल मिलेट्स पर दो हज़ार बिल्कुल प्रधानमंत्री मोदी जी ने आपकी, ठीक है। आगे चले तो डी इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना आपको। अरे भाई मातृ शक्ति का ही है समय, तो उन्हें ही मिलेगा आपके, ठीक है। आ जाओ यहां पर, निम्नलिखित में से किस संगठन ने भारत का पहला mobile honey processing van launch किया? मोबाइल हनी प्रोसेसिंग लॉन्च, यानी कि ये मोबाइल हनी वैन है जो कि चलते चलते आपके क्या करेगी, शहद का उत्पादन करती है जगह जगह से कलेक्ट करके, और ये शहद को क्या करती है, प्रोसेस करती है, ये ध्यान रखना है आपको।
अब यहां देखो, which of the following organisation has launched India's first mobile honey processing van? Bharat के जनजातीय सहकारी विपणन विभाग संघ के द्वारा tribal cooperative marketing department federation of India. यह संस्था जैसे एपिडा होती है वैसी की वैसी आपके क्या होती है अगर देखेंगे तो यह संस्था आपके जनजातीय जो क्षेत्र है वहां से उनके उत्पाद खरीदने और बेचने के लिए जिम्मे आपके कार्य करती है, ये ध्यान रखना। राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड, नेशनल बी बोर्ड आपके नई दिल्ली में है। खादी और ग्रामोद्योग आयोग, Khadi and village industry commission, इसे कहते हैं के वी आई सी। और इस के वी आई सी ने चलाया है आपके अगर पता हो तो कौन सा मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन चलाया है, ये ध्यान रखना। ये पर डे 800 लीटर जो आप 800 केजी जो है हनी को क्या कर सकती है, प्रोसेस करने की क्षमता रखती है, ये ध्यान रखना आपको। Good morning Sangeeta ji, good morning. तो यहाँ पर क्या है राइट आंसर इसका सी हो जाएगा, ये ध्यान रखना। Khadi and village industry commission, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना, सी राइट आंसर होगा। नमस्ते नेपाल सिंह जी। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर ये रहा। हाल ही में हरियाणा सरकार ने हिसार में पशुओं की नस्ल सुधार के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए निम्नलिखित में से किस देश के साथ सहयोग किया? Recently the Haryana government has collaborated with with which of the following countries to set up a centre of excellence for breed improvement of animals in Hisar. देखिएगा क्या है, कौन सा उत्कृष्ट, नस्ल सुधार उत्कृष्टता केंद्र, ये ध्यान रखना आपको, नस्ल सुधार, पढ़ाई पर ध्यान दे लो रे भाई, नस्ल सुधार उत्कृष्टता केंद्र, ये ध्यान रखना आपको। कहां? तो हरियाणा के हिसार में। किस देश के साथ सहयोग किया? तो किस से देश के साथ? ब्राजील के साथ। अगर आपको पता हो तो हिसार के, हिसार में कोई राजा हुआ करता था जिसने 1911 में आपके क्या किया था, तो 1911 में आपके भावनगर के कोई राजा थे, उन्होंने ब्राजील को क्या दी थी, ब्राजील को अगर देखा जाए तो ब्राजील को एक गाय दी थी, कौन सी? गिर नस्ल की। तो देखिएगा हरियाणा सरकार, मतलब हरियाणा राज्य में, हरियाणा राज्य के राजा ने 1911 में ब्राजील को एक गाय दी थी, ब्राजील के गाय दान में दी थी ब्राजील को, कौन सी? गिर नस्ल। और इसने इस गिर नस्ल में सुधार करके एक वैरायटी का क्या किया, आपके डेवलप किया। ये ध्यान रखना, कोई बता सकता है कि वह आपके ब्राजील की कौन सी नस्ल की गाय है? बताओ भाई, कोई बता सकता है ब्राजील की नस्ल की कौन सी गाय है जो गिर से बनी, गिर नस्ल से आपके बनी है? बताओ भाई। तो ध्यान रखना गरलेंडो, ये अगर आप देखोगे ये गाय की नस्ल है, ये ध्यान रखना, ब्राजील की। और इस गरलैंडो नस्ल को किससे विकसित किया गया? गिर से, ठीक है, गिर नस्ल से, ये ध्यान रखना आपको। बिल्कुल जा सक, पराग जी अगर राजस्थान के हो तो जा सकते हो, ठीक है। अब यहां ध्यान रखना, गिर नस्ल को आपके हरियाणा ने दान में दी थी, किसको? ब्राजील को। ब्राजील ने वहां पर इस गिर नस्ल में क्या किया? सुधार किया और नस्ल सुधार करके एक नस्ल निकाली गरलैंडो, जो कि आपके 15 से 20 लीटर दूध देती है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो अब इसी हरियाणा सरकार ने किसके साथ? ब्राजील के साथ आपके ये समझौता किया है और नस्ल सुधार उत्कृष्टता केंद्र खोला जाएगा, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है भाई। <clears throat> तो ये ध्यान रखना, इसका डी इसका राइट आंसर होगा, ये ध्यान रखना। अगला देखो, निम्नलिखित में से किस राज्य ने भारत का पहला बांस गांव स्थापित किया? Which among the following state has set up India's first bamboo village? Manipur, Tripura, Andhra Pradesh और न्यूजीलैंड। अब ध्यान रखना, भारत का पूछा है तो आपके क्या हो जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको। अगर भारत का पूछा है तो न्यूजीलैंड तो हो जाएगा क्रॉस। अब देखिएगा भारत में बैम्बू अगर देखेंगे आप, बांस, तो कहां देखने को मिलेंगे? नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में देखने को मिलेंगे, नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में, ठीक है। और नॉर्थ ईस्ट में देखिएगा आंध्र प्रदेश तो है नहीं, अब यहां कौन सा है, तो ये ध्यान रखना बांस गांव, भारत का पहला बांस गांव आपके स्थापित करने की अगर बात की जाए तो कौन सा है, तो ये ध्यान रखना त्रिपुरा। तो यहाँ पर बांस पार्क भी स्थापित किया गया और यहाँ पर आपके बांस विलेज बांग्लादेश बॉर्डर पर, ये ध्यान रखना बांस विलेज, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। <coughs> त्रिपुरा, बिट्टू जी आंध्र प्रदेश तो हो ही नहीं सकता क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में आपकी ये राज्य है, ठीक है। अगला देखो, निम्नलिखित में से किस बैंक ने एग्री इन्फिनिटी नामक वार्षिक स्टार्टअप कार्यक्रम शुरू किया? इस एग्री इन्फिनिटी का जो संदर्भ है, एग्रीकल्चर सेक्टर में जो लोन वगैरह है वो सहूलता के साथ आसानी से मिल जाए, इसके लिए यस बैंक जो कि निजी क्षेत्र का एक बैंक है उसने आपके चलाया एग्री इन्फिनिटी नामक एनुअल स्टार्टअप प्रोग्राम है, ये ध्यान रखना आपको।
ठीक है, which of the following banks has launched an annual startup programme called Agri Infinity? Union Bank of India, HDFC, Yes Bank और बैंक ऑफ इंडिया। तो यहाँ पर क्या है, यस बैंक ने आपके ये प्रोग्राम चलाया है, ये ध्यान रखना आपको, जो कि काफ़ी विवादों में रहा था कुछ समय पहले, कंगाली के कगार पर था, ये ध्यान रखना, जिसने भारत सरकार ने सहारा देकर के उभारा है, ये ध्यान रखना आपको, काफ़ी विवाद रहा था। हाल ही में किस राज्य में दो दिवसीय मोटा अनाज मेला सह प्रदर्शनी आयोजित की गई? In which state a two day मोटा अनाज मेला कम एग्जीबिशन वाज ऑर्गेनाइज रिसेंटली? यानी कि यहाँ पर क्या है, मोटे अनाजों का आपके मेला भी लगाया गया और मोटे अनाजों की प्रदर्शनी भी। देखिएगा मोटे अनाजों में अगर हम बात करें तो ओवरऑल मोटे अनाजों में अग्रणी राज्य राजस्थान आता है, लेकिन जब मोटे अनाजों में बाजरे को छोड़ दिया जाए, बाजरे को अगर छोड़ दिया जाए तो इनमें से एक राज्य ऐसा लगेगा आपको जो मोटे अनाजों में अपना विशेष योगदान देता है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, करंट agriculture विजय दहिया जी। ठीक है, तो ये बताना है हाल ही में किस राज्य में दो दिवसीय मोटा अनाज मेला सह प्रदर्शनी आयोजित की गई? उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, बिहार और पश्चिम बंगाल। देखिएगा मैं मोटे अनाजों के बारे में तो आपको बता देता हूं, मोटे अनाज जिसे आजकल श्री अन्न के नाम से जाना जाने लगा, क्या? श्री अन्न। अगर इसमें देखा जाए तो राजस्थान का पहला स्थान है, लेकिन राजस्थान का पहला स्थान एक ही चीज की वजह से है और वो कौन सी है? वो है बाजरा। अगर राजस्थान से बाजरे को हटा दिया जाए तो फिर राजस्थान का मोटे अनाजों में कहीं आसपास भी स्थान नहीं है, लेकिन ये इतना बाजरा उत्पादन करता है कि सारे मोटे अनाज इसके नीचे दब जाते हैं, ये ध्यान रखना। तो ध्यान रखना बाकी मोटे अनाजों में कौन सा राज्य जाना जाता है? ना तो उत्तर प्रदेश जाना जाता है, ना बिहार, ना पश्चिम बंगाल। मोटे अनाजों के रूप में तमिलनाडु को जाना जाता है, जहां आपके देखने को मिलेगी रागी, कंगनी, चीना, ये सारा यहां पर देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो यहां क्या है, इसका राइट आंसर आपका तमिलनाडु हो जाएगा, ये ध्यान रखना। तो हाल ही में किस राज्य में दो दिवसीय मोटा अनाज मेला सह प्रदर्शन, मोटा अनाज मेला, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो यहाँ पर आपके तमिलनाडु हो जाएगा, ये ध्यान रखना, इसका बी राइट आंसर, क्योंकि तमिलनाडु बाजरे को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी मोटे अनाजों में इसका अच्छा स्थान है, अग्रणीय राज्यों में आता है, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना। बिल्कुल विजय जी, राज मेवाल जी बिल्कुल सही है, तमिलनाडु आपका।
विष्णु जी बिल्कुल सही है, आप कृषि पर्यवेक्षक आपने लिख रखा आईडी में तमिलनाडु, बिल्कुल सही है। चलिएगा आगे की तरफ चलते हैं, बिल्कुल आपने दिया भाई। आगे देखो, निम्नलिखित में से कौन प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पीएमएफबीवाई के तहत प्रौद्योगिकी आधारित दृष्टिकोण अपनाने की व्यवहार्यता का पता लगाने के लिए इसरो की 10 सदस्यीय समिति का नेतृत्व किया? अब आने वाले समय में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में और भी तकनीकों का इस्तेमाल होगा, तो होने वाले क्रॉप लॉसेज का इस्तेमाल अब आपके क्या है जिसको कह सकते हैं सैटेलाइट वगैरह की इमेज के माध्यम से किया जाने लगेगा। तो इसका और प्रैक्टिकल रूप से कैसे अवलोकन किया जा सके, कैसे और सुधारा जा सके, तो इसके लिए एक 10 सदस्यीय समिति का गठन किया गया जिसका नेतृत्व कौन करेगा ये देखना है। Who among the following head the 10 member committee of the ISRO to explore the feasibility of the adoption of technology based approaches under Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana PMFBY? K R Manjunath, K Sivam, Shri Gopalachari और के विजय राघवन। तो बताइएगा किसे बनाया गया आपके, तो आपको ये बताना है। तो ध्यान रखना इस कमेटी का जो सदस्य है, इस कमेटी का सदस्य के आर मंजूनाथ को बनाया गया, ये ध्यान रखना आपको। के आर मंजूनाथ के अध्यक्षता में आपके यह 10 सदस्यीय समिति बनाई गई है, आपके ये ध्यान रखना है। इसरो तो ये क्या करेगी, ये ध्यान रखना, ये आपके काम करेगी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में इसरो का और कैसे उपयोग हो सकता है और आपके नई तकनीक के माध्यम से यानी कि सैटेलाइट के माध्यम से कैसे इसको ज़्यादा प्रभावी बनाया जा सकता है। और ये तो आपको सबको पता है कि पीएमएफबीवाई की स्थापना आपके 2016 में शुरू हुई थी, यही तो आपको सबको आता है। यहाँ पर रेट आपको दिखेगी 1.5, 2 और 5। ये किसान का कृषक हिस्सा है, ये ध्यान रखना आपको। बिल्कुल देखिएगा Arvind ji, A to Z आपके यूपीएसएससी agriculture टेक्निकल असिस्टेंट की अगर वैकेंसी आती है तो निश्चित रूप से utkarsh भी आपका उसका कोर्स अवेलेबल करवा देगा। और 50 प्रश्नों वाली जो आपकी विशेष सीरीज जो हमारी चलती है वो बहुत उपयोगी है आपके लिए। ठीक है, चलते हैं यहाँ पर, इसका राइट आंसर आपका ए है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आज अपनी 1:30 बजे भी एक क्लास है agriculture supervisor के प्रीवियस ईयर का। हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य में दक्षिण भारत के पहले नैनो यूरिया संयंत्र आधारित की संयंत्र की स्थापना की गई? बताइएगा।
Recently in which of the following states foundation stone was laid for South India first nano urea liquid plant? Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala और त्रिपुरा। तो देखो आपके त्रिपुरा तो आएगा नहीं, और ये पूछ कहाँ का रहा है? दक्षिण भारत का। तो आंध्र प्रदेश, केरल और कर्नाटक, इन तीन में से आएगा, ये ध्यान रखना आपको। क्या है ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब अगर आप यहां देखेंगे तो ये आपके कौन सा राज्य है? कर्नाटक। सबसे पहले कहाँ आपके अगर देखेंगे तो सबसे पहले इसकी आपकी शुरुआत कहाँ? गुजरात से होती है नैनो यूरिया की। यूरिया के नैनो पार्टिकल्स का प्रयोग करके बनाया गया है, आपको ये ध्यान रखना, कौन? Nano urea. और अब तो सरकार ने इसके लिए परमिशन दे दी है नैनो डीएपी की भी, ये ध्यान रखना है। अब कितना प्रभावी है या नहीं प्रभावी है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन यहाँ पर इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ध्यान रखना। नैनो यूरिया बनाया किसके द्वारा जाता है? तो इसके ऊपर इफ्को का क्या है? पेटेंट है, Indian farmer fertilisers cooperative private limited, इसका क्या है? पेटेंट है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से किसे भारतीय किसान उर्वरक सहकारी समिति के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? Who among the following has been appointed as the new chair of India Farmers Fertilizer Cooperative Societies? यानी कि अगर हम बात करें तो इफ्को का नया अध्यक्ष बताइएगा, इफ्को का नया अध्यक्ष, ठीक है, बताइएगा इफ्को का, इफ्को का नया अध्यक्ष। तो देखिएगा इफ्को का जो नया अध्यक्ष है कौन है? दिलीप संघानी, विजय शंकर शर्मा, कमलेश पुरोहित, राजवीर सिंह। तो यहां अगर हम देखें तो ध्यान रखना दिलीप संघानी को क्या बनाया गया? आपके इसका अध्यक्ष बनाया गया है। ए इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना। आपके इफ्को का फार्मर कोऑपरेटिव सोसाइटी है जो कि आपके फार्मर्स के लिए क्या है करती है काम, फर्टिलाइजर्स का भी काम करती है, आपके बीज और उर्वरकों के लिए भी काम करती है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। दिलीप संघानी साहब को इसका क्या बनाया गया? अध्यक्ष बनाया गया है, ये ध्यान रखना। कपास में पिंक बॉलवर्म पेक्टिनोफायरा गोसिपाइला से निपटने के लिए इंडिया में निम्नलिखित में से कौन सा परियोजना शुरू की गई? Which of the following project has been launched in India to tackle pink bollworm in cotton? Project Raksha, project attack, project mating और प्रोजेक्ट बंधन।
तो शायद इसका आंसर आप दे देंगे, क्योंकि इसका आंसर आपके देखा जाए तो हमने पहले भी चर्चा कर रखी है। कौन सा? बिल्कुल आपका सही जवाब आ रहा है, बिल्कुल आपका इंस्टा रील का सही है पराग जी, बिल्कुल सही आंसर है भाई आपका, दो विद्यार्थियों ने सही दिया है। किट्टू जी बेटा बिल्कुल सही आंसर है, बिल्कुल डी सही आंसर है। देखिएगा इसे कहते हैं प्रोजेक्ट बंधन के नाम से जाना जाता है। प्रोजेक्ट संबंध बंधन का संबंध पिंक बॉलवर्म से है, ये ध्यान रखना, प्रोजेक्ट बंधन। अब देखिएगा अगर बात करें ये प्रोजेक्ट बंधन में आखिरकार आपके पेक्टिनोफायरा जो गोसीपाइला जो है, जिसे हम पिंक बॉलवर्म कहते हैं, इसका कंट्रोल कैसे होता है? तो ध्यान रखना इसका कंट्रोल जो किया जाता है आपके किसमें, इनकी मेटिंग प्रोसेस को डिस्टर्ब किया जाता है, ध्यान रखना निषेचन प्रक्रिया को डिस्टर्ब किया जाता है। इसमें जैसे फेरोमोन ट्रैप्स और लाइट ट्रैप्स का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। इसमें किसका इस्तेमाल होता है? पहला इसमें होता है फेरोमोन ट्रैप का, फेरोमोन ट्रैप का इसमें इस्तेमाल होता है। इसमें आपके लाइट ट्रैप का इस्तेमाल किया जाता है। इनका प्रयोग करके आप क्या करते हैं, इसको कंट्रोल करने के लिए चलाया गया ये प्रोजेक्ट है भारतीय आपके कॉटन टेक्नोलॉजी के द्वारा, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। यहां पर क्या है इसका डी जो है इसका राइट आंसर है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगला देखो क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने 14 शहद किसान उत्पादक संगठन एफपीओ लॉन्च किए? Which of the following ministry has launch 14 honey farmer produce organisation? यानी कि आपके ये एफपीओ सिर्फ और सिर्फ आपके शहद से संबंधित कार्य करेंगे, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो आपको ये बताना है कौन सा, जनजातीय मामलों के मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, विज्ञान मंत्रालय और आयुष मंत्रालय। बताइएगा किसने ये आपके लॉन्च किया। तो यहां अगर हम देखें तो आपके क्या देखने को मिलेगा, जनजातीय मामलों के मंत्रालय के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। क्योंकि अगर हम देखें तो यहां पर आदिवासी जो बहुल क्षेत्र है, आदिवासी बहुल जो क्षेत्र है वहां पर आपके आजीविका का साधन होता है शहद, ये ध्यान रखना है आपको। तो यहां पर क्या है, जनजाति मामलों के मंत्रालय के द्वारा ये जारी किया गया है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहां पर क्या है, इसका राइट आंसर आपका ए है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। यहां देखिएगा, पशुधन निःशुल्क आरोग्य योजना के तहत वर्तमान में कितनी दवाइयां निःशुल्क उपलब्ध करवाई जा रही है?
बताइएगा यहां पशुधन निःशुल्क आरोग्य योजना के तहत वर्तमान में कितनी दवाइयां निःशुल्क? 130, 138, 135 और 140, बताइएगा कितना। तो अगर हम यहां देखें तो आपको यह बताना है कि आखिरकार यह योजना शुरू कब हुई, पशुधन निःशुल्क आरोग्य योजना, कोई बता सकता है? पशुधन निःशुल्क आरोग्य योजना इसकी शुरुआत कब हुई? हाँ, ये जरूर हिंट दे देता हूं कि इसकी शुरुआत करने वाले कौन थे, तो वर्तमान जो सीएम साहब है अशोक गहलोत जी, इन्होंने ही इसकी शुरुआत की थी, ये ध्यान रखना आपको। शुरुआत रेस्पेक्टफुली जो सीएम साहब है आपके अशोक गहलोत साहब, इन्होंने ही क्या की थी, इसकी शुरुआत की थी। अब आपको ये बताना है कि आपके इसकी शुरुआत कब हुई थी, ये आपको बताना है। मैंने ये बता दिया है शुरुआत किसने की थी, ये ध्यान रखना आपको इस चीज का, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। वर्तमान में 138 दवाइयां इसमें क्या है, रजिस्टर्ड है, जो राजस्थान में आपके निःशुल्क इसे वितरित की जाती है, ये ध्यान रखना आपको। क्या है, निःशुल्क वितरित की जाती है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है आपको। तो कब की गई थी, 2012 में, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। अगला देखो, 20वीं पशु गणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक मुर्गियां कहां पाई जाती है? According to the twenty livestock census the maximum number of chickens are found in India. Maximum मुर्गी कहां पाई जाती है? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना और राजस्थान, इनमें से बताना। तो राजस्थान तो है नहीं यहाँ पर, आपको एक ध्यान रखना, क्योंकि राजस्थान तो है नहीं। अब तेलंगाना, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, ये आपको बताना है किसमें सबसे ज्यादा मुर्गियां पाई जाती है। अगर आंध्र प्रदेश में देखेंगे तो यहां पर कुक्कुट अनुसंधान संस्थान है, ये ध्यान रखना आपको। क्या है? कुक्कुट अनुसंधान संस्थान। तो यहां पर क्या है, कुक्कुट अनुसंधान संस्थान है। यहां पर और क्या है, यहां पर मांस अनुसंधान संस्थान भी है, मांस अनुसंधान संस्थान भी है। लेकिन आंध्र प्रदेश में आपको पता हो तो आंध्र प्रदेश में अंडा उत्पादन तो है, ठीक है, अंडा उत्पादन तो है, ये ध्यान रखना। अच्छा आंध्र प्रदेश है, इसमें लिखो दोनों में, यहाँ दोनों में तेलंगाना में करो क्योंकि ये दोनों हैदराबाद में है भाई, और हैदराबाद आजकल तेलंगाना में आता है, इसको छोड़ देना आंध्र प्रदेश को। अंडा उत्पादन में आंध्र प्रदेश है। अब यहाँ ध्यान रखना मुर्गियों के मामले में तमिलनाडु का पहला स्थान है, ये ध्यान रखना आपको। मुर्गियों के मामले में तमिलनाडु का पहला स्थान है, ये ध्यान रखना। और अगर ये देखोगे आप कुक्कुट अनुसंधान और मांस अनुसंधान दोनों के दोनों हैदराबाद में, और हैदराबाद आजकल तेलंगाना में आता है, ये ध्यान रखना आपको। बिल्कुल बिट्टू जी एग उत्पादन बिल्कुल सही है। हाँ फ्रूट प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश बिल्कुल राइट है आपका। तो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपका बी। ठीक है, राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। आइएगा कुछ देख लेते हैं आपके विशेष डिजीज। मैंगो मालफॉर्मेशन, तो मैंगो मालफॉर्मेशन कल अपन ने चर्चा कर ली थी इस पर, तो ये शायद रिपीट हो गया क्वेश्चन। ठीक है, ये ध्यान रखना, ये एक प्रकार से अभी दैहिक विकार आप इसे कह सकते हैं, इसे चाहे आप रोग भी कह सकते हैं, क्योंकि इसके कारक का अभी क्या कोई पता नहीं लगा, कारक के बारे में कोई पता नहीं। हाई टेम्परेचर, लो न्यूट्रिएंट्स, आपके कई चीज इसके पीछे होती है, ये ध्यान रखना। आपके ये दो प्रकार का होता है, एक वानस्पतिक होता है और एक होता है आपका कौन सा, पुष्पीय। तो ज़्यादा यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि कल इसके बारे में चर्चा हो चुकी थी, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, इसके बारे में कल चर्चा हो चुकी थी। अगला देखो यहाँ पर powdery mildew of mango, repeat कैसी हुई ये? अच्छा ये भी रिपीट हो चुका था भाई। क्या है? ओडियम मैंजीफेरी, तो ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे, ओडियम मैंजीफेरी, ये ध्यान रखना आपको। ठीक है, यहां देखिएगा, यहां अब आपको ये बताना है कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है, ये देखना है आपको। ठीक है, ये आपको बताना है।
यहां ये देख रहे होंगे आपको ये एफिड ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है और नीचे आपके कुछ वाइट वाइट जो आपके दिख रहा है ये वाला। तो ये अगर आप देखोगे इसका साइंटिफिक नेम तो आपको बहुत अच्छा साइंटिफिक नेम है इसका, बहुत प्यारा नाम है, ये ध्यान रखना आपको। कई बार अपन बात करते हैं इसकी, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये आपको बताना है। तो क्या कहते हैं इसको? पेंटानोलिया नाइग्रो नर्वोसा। क्या कहते हैं? पेंटानोलिया नाइग्रो नर्वोसा। क्या कहते हैं? पेंटानोलिया नाइग्रो नर्वोसा। मेरा सवाल आपसे, एक केले में रोग होता है, ये उसमें वाहक का काम करता है, पेंटानोलिया नाइग्रो नर्वोसा, ये आपके वाहक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो लिख लीजिएगा, एक रोग होता है बंची टॉप, बंची टॉप रोग है और ये रोग होता है वायरस के द्वारा। और इस बंची टॉप का वाहक कौन होता है? इसका वाहक है पेंटानोलिया नाइग्रो नर्वोसा। इसका क्या है? वाहक है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इसमें अगर देखेंगे तो निम्फ और एडल्ट दोनों के दोनों ही आपके इसमें क्या है, आपके जिसको कह सकते हैं हानि पहुंचाते हैं, ध्यान रखना आपको। प्रभाव कहाँ डालता है? तो प्रभावित पत्तियां जो होती है इसमें, प्रभावित कौन सी होती है? पत्तियां। तो प्रभावित पत्तियां क्या हो जाती है आपके, इकट्ठी होती है स्प्रिंग टाइप में, ये ध्यान रखना आपके स्प्रिंग के टाइप में इकट्ठी होती है, ये ध्यान रखना, जिसे कह देते हैं स्टंड ग्रोथ यूज होता है, एक वर्ड यूज होता है स्टंड ग्रोथ। ग्रोथ रुक जाएगी और ग्रोथ कैसी, ग्रोथ में आपके जो लीफ होती है वो इकट्ठी होती हुई दिखेंगी, इसे कहते हैं स्टंड ग्रोथ, ये ध्यान रखना आपको, ये आपको देखने को मिलेगी। अब देखो आपके इंसेक्ट के द्वारा फैल रही है तो आप क्या कर सकते हो, यहां पर आपके इंसेक्टिसाइड, विशेष रूप से इसमें डेमेटोन का इस्तेमाल किया जा सकता है। डेमेटोन रसायन कौन सा, तो डेमेटोन का इस्तेमाल आप कर सकते हो, डेमेटोन 25%, इसकी 0.05 आपके क्या है परसेंट का घोल, ये ध्यान रखना आपका, इसका यूज आप कर सकते हो। 25 ईसी है emulsifiable concentration, emulsifiable concentration EC के रूप में ये साल्ट है जिसमें से 0.05% का घोल आप क्या कर सकते हैं, ध्यान जो है प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। दूसरा क्या कर सकते हैं, ऐसे राइजोम्स का प्रयोग करें जो आपके इस रोग को आपके क्या रोग से ग्रसित नहीं हो, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। ये आपके हो गया आपके इसमें रंग जैसे आपके ब्लैक आपके कलर में ये दिखाई देंगे, ये ध्यान रखना आपको। चलें आगे, अच्छा, एच डी ओ 2018 में पूछा था। हाँ, कंट्रोल बिल्कुल सही है, डब्ल्यू टारगेट जी। डीमेटोन, और डीमेटोन का अगर देखेंगे, ये डीमेटोन जो है, डीमेटोन हिंदी में लिख लो चाहे डीमेटोन, इसका प्रयोग किया जाता है विशेष तौर से, ये ज़्यादा प्रभावी है इसमें, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। जी नाइन जो आप बता रहे हैं उसमें क्या है आपके, वो वायरस फ्री है, क्योंकि केले में सर्वाधिक पौधे वायरस फ्री केले में ही बनाए जाते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो चले आगे, अगला देखिएगा, इसमें बवेरिया बेसियाना का प्रयोग भी किया जा सकता है कंट्रोल करने के लिए, बवेरिया बेसियाना का, ये ध्यान रखना आपको, बवेरिया बेसियाना का, ठीक है। अगला देखो आपके यहां पर केले का घुन, बनाना वीवल, यहां ये देखो, ये है आपके केले का घुन, ये आपको यहां पर दिख रहा है। कोस्मोपोलाइटिस सोरोडिस, कोस्मोपोलाइटिस, कोस्मोपोलाइटिस इसका साइंटिफिक जो नाम है आपका क्या है, कोस्मोपोलाइटिस सोरिडिल्स, ये इसका आपके क्या है, जिसको कह सकते हैं साइंटिफिक नेम है, ये ध्यान रखना आपको। इसमें अगर लाइफ देखेंगे इसकी, एग, एग से गर्भ, गर्भ से प्यूपा और एडल्ट। लाइफ कैसी दिखेगी इसकी, एग, अंडा, अंडे के बाद गर्भ दिखेगी, गर्भ के बाद प्यूपा और प्यूपा के बाद एडल्ट। तो अब अगर हम यहां देखें तो इसकी हानिकारक अवस्था देखेगा कौन सी देखने को मिलेगी आपको। अगर देखेंगे तो इसमें आपके जैसे एडल्ट जो है आपके इसकी हानि पहुंचाती है, गर्भ इसमें हानि पहुंचाती है, ध्यान दो स्टेज आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। कोस्मोपोलिस, ठीक है, इस एग्जैक्टली इसको कोस्मोपोलाइटिस बोलते हैं, अपन इसको कोस्मोपोलिस कई बार कह देते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। ये आपके कहाँ दिखेगा, अगर आप देखेंगे केले का जो ग्रोथ करता हुआ पार्ट है इसके इंटरनल पार्ट में यहां देखेंगे आपको ये, तो जो आपके सॉफ्ट वर्दी होती है वो ये आपके इसको खा करके अपना क्या कर देता है, नष्ट कर देता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब अगर कंट्रोल की बात कर ले कि कंट्रोल क्या करेंगे बताओ, कंट्रोल तो इंसेक्ट है यहां पर, ये ध्यान रखना आपको, <coughs> इंसेक्ट है तो जैसे कार्बोफ्यूरान वगैरह का इस्तेमाल इसमें ज्यादा अच्छे से है। हाँ, कोलियोप्टेरा चार स्टेप है ना, लाइफ, एग, गर्भ और प्यूपा और एडल्ट, चार है ना, तो ये आपको दिखेगी, तो क्या दिखेगा, कोलियोप्टेरा दिख जाएगा, कार्बोफ्यूरान, अगला देखो मोरी कल्चर, तो विशेष कोई समस्या है नहीं यहाँ पर। क्या है मोरी कल्चर में सहतूत की खेती का अध्ययन करते हैं, ये ध्यान रखना, सहतूत की खेती, ठीक है, मोरी कल्चर तो आपके सहतूत की खेती आप करते हैं, ये ध्यान रखना आपको। बताइएगा इस पर किस कीट का पालन किया जाता है। एक महत्वपूर्ण इंसेक्ट है, उस महत्वपूर्ण इंसेक्ट का पालन किया जाता है, यहाँ पर कीट पालन करते हैं। बताओ कीट पालन कौन सा कीट है जिसको इस पर पाला जाता है सहतूत पर, जो कि इसके भोजन का क्या करता है, यहां से भोजन प्राप्त कर लेता है वो। बताओ यहां पर दो हैं आपके, एक जैसे लाख कीट होता है, एक आपके सेरीकल्चर आपके देख देखो मिलता है। तो सेरीकल्चर जो होता है, रेशम कीट जो पालन होता है, वो रेशम कीट पालन यहाँ किया जाता है। तो ध्यान रखना रेशम के कीड़ों का, रेशम के कीटों को, रेशम के कीटों को सहतूत पर पाला जाता है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है, रेशम के कीटों को। तो ये आपको दिख रहे हैं इस टाइम आपके सहतूत पर आपको ये नजर आ जाएंगे आपके क्या, ये देखो जिसे तूतिया बोलते हैं भाई राजस्थानी में इसे तूतिया बोलते हैं, ये वाले खाने में बड़े टेस्टी और पौष्टिक है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। इसी मोरिस एल्बा, ये इसका साइंटिफिक नेम है मोरिस एल्बा, इसी का नाम है मोरिस एल्बा, ठीक है, ठीक है। यहां देखो आर्बोरिकल्चर, तो देखिएगा आर्बोरिकल्चर में आपको ध्यान रखना वृक्षारोपण आते हैं, जो फलदार पौधे जो होते हैं, फलदार पौधे, फलदार पौधों का रोपण वो आते हैं इसमें, किसमें, आर्बोरिकल्चर में। ये अर्बोरिकल्चर, यहां देखो ये फ्रूट प्लांट्स है, ये अर्बोरिकल्चर में है, ये ध्यान रखना। एक होता है अबोरिकल्चर, ये अरबोरी है, एक होता है अबोरिकल्चर, उसमें आपके क्या झाड़ियों वगैरह को सुरक्षा के पर्पज से, शोभा के पर्पज से लगाया जाता है, ध्यान रखना आपको। तो यहाँ पर क्या है, अर्बोरिकल्चर है जिसमें आपके फ्रूट्स वगैरह दिखेंगे। एक होता है आपके जिसको कह सकते हैं अबोरिकल्चर, वो अबोरिकल्चर है। तो यहाँ पर क्या है, फ्रूट्स वगैरह की फलदार पौधों का रोपण वगैरह किया जाता है, ये ध्यान रखना। क्रेस्कोग्राफ, देखिएगा इस क्रेस्कोग्राफ का संबंध किसके साथ है, प्लांट की हाइट को मापा जाता है, प्लांट की हाइट को। तो ध्यान रखना पौधों की वृद्धि को मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, पौधों की वृद्धि को मापने के लिए क्रेस्कोग्राफ का। और अगर हम यहां देखें क्रेस्कोग्राफ में तो इसकी खोज जेसी बोस ने की थी, ये ध्यान रखना आपके, जगदीश चंद्र बोस, जेसी बोस। और इन्हीं के नाम पर आपके उदयपुर में एमपीयूएटी में एक हॉस्टल का नाम भी है जेसी बोस हॉस्टल, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। इन्हीं के नाम पर उदयपुर के एमपीयूएटी में अगर देखेंगे तो आपके एमपीयूटी के बाहर जो आप देखेंगे बाईपास के पास अगर देखेंगे तो वहां जेसी बोस हॉस्टल है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। तो पौधों की वृद्धि के साथ इसका संबंध है। जेसी बोस आपके इन्होंने क्या की थी, इसकी खोज की थी, ये ध्यान रखना। ये आपके एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि इसकी हाइट को मेजरमेंट करने का काम करता है। <coughs> अगला देख लो, ये है रिज मेकर। रिज मेकर है। अब रिज मेकर के बारे में पहले तो ये जान ले कि आखिरकार ये किस काम में आता है, प्राइमरी टिलेज है सेकेंडरी टिलेज है, ये भी हम देख लेते हैं। रिज मेकर का प्रयोग क्या करने में काम में आता है, तो making of ridge, making of ridge, ridge बनाने में जो आपके फर्रोज जो बनती है, फर्रोज जो बनती है आपके जो डोलियां बनाई जाती है, क्यारियां, जो क्यारी दोरे आप कहते हो, तो इसके माध्यम से जो धोरे जो होते हैं, फर्रोज जो होते हैं, वो बनाने में काम में लेते हैं, ये ध्यान रखना। इसे रिज को कहते हैं मेड, ठीक है। तो मेड बनाने में जैसे अगर आप देखोगे तो ये वाले धोरे जो है, बड़े बड़े जो धोरे बनाए जाते हैं वो इसी के माध्यम से बनाए जाते हैं, ध्यान रखना आपको। मेड बनाने में ये ध्यान रखना आपकी। अब इसमें क्या होता है, इसकी ये जो आपके पीछे की जो मोटाई है क्यारी की, धोरे की, धोरे की बनाई जाएंगे तो बढ़ा देंगे और क्यारी की बनाई जाएगी तो इसे छोटा कर देते हैं, ये एडजस्टेबल होता है, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है। तो इससे आप क्यारी धोरे बना सकते हैं, जिसे लोकल लैंग्वेज में कहें ना तो क्यारी धोरे कहते हैं, ये ध्यान रखना आपको, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब देखो ये क्या काम में आ रहा है, ये सीड बेड मेकिंग में काम में आ रहा है। तो बताओ ये प्राइमरी टिलेज है कि सेकेंडरी टिलेज है? आपके पास ऑप्शन है, बताओ आराम से सोच करके बताना, प्राथमिक है कि द्वितीयक है। पहले इसके बारे में सोचना, क्यों? क्योंकि ये काम क्या आ रहा है, ये क्यारी बनाने के काम में आ रहा है, ये ध्यान रखना है। प्राइमरी टिलेज क्या होती है? प्राइमरी टिलेज में आपके हेवी प्रैक्टिसेज की जाती है। ये आपके सेकेंडरी टिलेज है क्योंकि इसका प्रयोग आप किसमें नहीं कर रहे, हेवी प्रैक्टिसेज में नहीं कर रहे, आप क्यारी बनाने में इसका प्रयोग कर रहे हैं, तो ये द्वितीयक भू परिष्करण में आ जाता है सेकेंडरी टिलेज में, ठीक है।
तो ये ध्यान रखना भाई, सेकेंडरी टीलेज में आ जाता है। बिल्कुल साक्षी जी, विजय जी सही है, ये ध्यान रखना। तो ये हमारे साप्ताहिक जो Current Affairs के नाम से जो क्लास आती है उसमें हम कुछ क्वेश्चंस देखते हैं agriculture के करंट में क्या घटनाएं घटित हो रही है, और हम इसमें देखते हैं कुछ आपके agriculture के डाटा से रिलेटेड बातें करते हैं, और अंत में हम देखते हैं कुछ agriculture के टर्मिनोलॉजी को लेकर के। ठीक है, क्लास कैसी लगी क्लास के बारे में ज़रूर बताइएगा। क्लास अगर अच्छी लगी हो तो क्लास को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। ठीक दोपहर डेढ़ बजे इसी यूट्यूब चैनल पर हम मिलेंगे। वर्ष 2022 में आयोजित agriculture supervisor की भर्ती परीक्षा में किस प्रकार के agriculture के एग्रोनॉमी और हॉर्टिकल्चर के क्वेश्चन पूछे गए थे उसको लेकर के चर्चा करेंगे, तो उस सेशन में जुड़ना नहीं भूलें। पुनः मिलेंगे ठीक दोपहर डेढ़ बजे इसी यूट्यूब चैनल पर। तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।